C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का चौथा सबक।
सबक नंबर चार, एक Pahaad aur Gilhari, नज़्म निगार इकबाल। सफ़ा नंबर सत्रह।
कोई Pahaad ये कहता था एक Gilhari से, तुझे हो शर्म तो पानी में जाके डूब मरे। जरा सी चीज है इस पर गुरूर क्या कहना, ये अक्ल और ये समझ ये शऊर क्या कहना। खुदा की शान है नाचीज चीज बन बैठें, जो बेशऊर हों यूं बातमीज बन बैठें। तेरी बिसात है क्या मेरी शान के आगे, ज़मीं है पस्त मेरी आन बान के आगे। जो बात मुझ में है तुझको वो है नसीब कहाँ, भला Pahaad कहाँ जानवर गरीब कहाँ। कहा ये सुन के Gilhari ने मुंह संभाल जरा, ये कच्ची बातें हैं दिल से इन्हें निकाल जरा। जो मैं बड़ी नहीं तेरी तरह तो क्या परवाह, नहीं है तू भी तो आखिर मेरी तरह छोटा। हर एक चीज से पैदा खुदा की कुदरत है, कोई बड़ा कोई छोटा ये उसकी हिकमत है। बड़ा जहान में तुझको बना दिया उसने, मुझे दरख्त पे चढ़ना सिखा दिया उसने। कदम उठाने की ताकत नहीं जरा तुझ में, निरी बड़ाई है खूबी है और क्या तुझ में। जो तू बड़ा है तो मुझसा हुनर दिखा मुझको, ये छालिया ही जरा तोड़ कर दिखा मुझको। नहीं है चीज निकम्मी कोई जमाने में, कोई बुरा नहीं कुदरत के कारखाने में।
सफ़ा अठारह। मानी याद कीजिए।
गुरूर,
घमंड,
शऊर,
समझ, अक्ल,
बिसात,
हैसियत, नीचा, गिरा पड़ा,
पस्त, आन बान,
शानो शौकत, रख रखाव, किस्मत, तकदीर,
नसीब, कुदरत,
ताकत, खुदा की शान,
हिकमत,
अक्लमंदी, खुदा की मर्जी, सिर्फ, कमाल,
निरी, हुनर, निकम्मी,
नाकारा, जो किसी काम की ना हो। सफ़ा नंबर उन्नीस।
सोचिए और बताइए।
एक, Pahaad ने Gilhari से क्या कहा?
दो, Pahaad ने अपनी बड़ाई किन बातों से ज़ाहिर की?
तीन, Gilhari ने Pahaad की बातें सुनकर क्या कहा?
चार, Gilhari में क्या खूबी है जो Pahaad में नहीं है?
पाँच, खुदा की हिकमत किन बातों से ज़ाहिर होती है?
खाली जगह को ब्रैकेट में दिए हुए सही लफ्ज से भरिए।
एक, तुझे हो शर्म तो खाली जगह में जाके डूब मरे, ब्रैकेट में दरिया पानी।
दो, खुदा की शान है नाचीज, चीज खाली जगह बैठी ब्रैकेट में बन कर।
तीन, तेरी बिसात है क्या मेरी खाली जगह के आगे, ब्रैकेट में आन शान।
चार, भला Pahaad कहाँ, जानवर खाली जगह कहाँ ब्रैकेट में गरीब अमीर।
पाँच, नहीं है तू भी तो आखिर मेरी तरह खाली जगह, ब्रैकेट में मोटा छोटा।
छः, हर एक चीज से पैदा खुदा की खाली जगह है ब्रैकेट में अजमत कुदरत।
सात, कोई खाली जगह नहीं कुदरत के कारखाने में, ब्रैकेट में बुरा बड़ा।
यहाँ दिए हुए लफ्जों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
शर्म, शऊर,
गुरूर, नसीब,
कुदरत,
हिकमत,
ताकत,
वाहिद अल्फाज से जमा बनाइए।
चीज़,
नसीब,
Gilhari,
खूबी,
गरीब,
दरख्त,
जानवर।
हिकमत।
सफ़ा नंबर बीस।
इन लफ्जों के मुतज़ाद लिखिए।
बेशऊर,
बातमीज़,
खूबी,
पस्त,
ज़मीन,
गरीब।
छोटा।
मिसरों को मुकम्मल कीजिए।
एक, ज़रा सी चीज़ है इस पर गुरूर क्या कहना, खाली जगह।
दो, खाली जगह जो बेशऊर हों यूँ बातमीज़ बन बैठी।
तीन, खाली जगह, कोई बड़ा कोई छोटा ये उसकी हिकमत है।
चार, बड़ा जहान में तुझको बना दिया उसने खाली जगह।
पाँच, नहीं है चीज़ निकम्मी कोई ज़माने में, खाली जगह।
लिखिए।
Pahaad और Gilhari की गुफ्तगू Apni Zaban में लिखिए।
गौर करने की बात।
लफ्ज़ चीज़ के मानी तो आप जानते ही हैं, लेकिन शायर ने इस नज़्म में लफ्ज़ नाचीज़ इस्तेमाल किया है।
इसका मतलब है जिसकी कोई इज्जत या हैसियत ना हो।
लफ्ज़ नाचीज़ इनकिसार और आजिज़ी का इजहार करने के लिए भी इस्तेमाल होता है। जैसे नाचीज़ की क्या मजाल जो आपके सामने ज़बान खोले। लफ्ज़ नाचीज़ का इस्तेमाल हमेशा अपने लिए ही इस्तेमाल किया जाता है।
तदरीसी इशारे। इस नज़्म को ड्रामाई अंदाज में भी पढ़ाया जा सकता है।
इसी के साथ Apni Zaban भाग एक का चौथा सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक पाँच आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.